सब्सक्राइब कर ये स्टूडियो तक को बेल आइकन को भी दबाईए ताकि लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले देखने के लिए स्वागत है आपका कॉलिज रिव्यूज के एक फ्रेस एपिसोड में तो जानते हैं आज का कॉलिज का रिव्यूज स्काइलाइन इंसिचूट ऑफ इंजिनियरिंग टेकनोलोजी एसाइटी ग्रेटर नवेडा दोजार दो में वनी थी कॉलिज अगर बात करें एसाइटी कॉलिज की तो प्रेमियर टेकनिकल इंसिचूट है कार्या YOUR मत biss clinical हैं कहना इनका यह है कि हम निरंध बच्च अपना कैरियर्स सक्सेस्पुल रोब सेते क करें अगर बात करें एसाइटी की तो सिविल एंगिणिर्स को सब से जादा इंपयर लारज सिविल इंजिनियर्स को डशी इसे इंचेर की लबuerdoट तो और NOW से विज developments Integrated है Approved है AICT Ministry of HRD से Affiliated है UP Technology University लखनाउ से Extra curriculum activities जो होती है और sports होती है seminar quiz, technical paper, presentation लबसम होती है लबसम 62 के class rooms है इनके पास tutorial rooms है, laboratories है, seminar hall है, conference room है, library है वही boys hostel, girls hostel है, boys hostel का intake लबसम 400 का है और girls का 200 का लबसम है एन्वेल कुल्चरल फेस्टिवल्स फ्रेसर्स पार्टी यह और्गनाइज करते हैं जिसमें स्टुडेंट्स परफॉंग करते हैं बहुत सारे अगर बात करूँ केरियर 360 की तो उसनोंने ए रेंक दिया है इनको 2013 में स्टेट लेवल पे एसाइटी की बात करें तो एसियास बेस्ट फास्ट ग्रोइंग एडुकेशनल इंसिचूट है यह एवाड़ेट वाइड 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 वाई के पी एमजी इन एशियान एडुकेशनल एक्सेलेंस समित 2014 में फैसलिटी की बात करें तो computer lab मिल जाएगे आपको sports medical cafeteria library ओडिटोरियम,hostel,laboratries सब मिलेंगी courses and fees की बात करें और eligibility criteria की बात करें तो btec में अगर आपको लेना है undergraduate में btec में लेना है तो 10 plus 2 में 75% plus j means और लपसम जो फीज जाती है वो 1,6,000 के लपसम जाती है पहला year की MBA की बात करें तो graduation में 50% होनी चाहिए प्लस cat से आप जा सकते हैं btec लेटरल भी इनके पास डिपलोमा भी है भी फार्वा में 10 plus 2 होनी चाहिए एक लाग 6,000 के लपसम फीज है mca में अगर बात करें तो graduation होनी चाहिए लपसम 96,000 के फीज है mca लेटरल भी है इनके पास तो भी कर सकते हैं अगर बात करें अब admission process की तो कैसे ले सकते हैं आप अप्लिकेशन मोड ऑनलाइन होती है इनका आप एंट्रेंस कौन कौन सा दे सकते हैं यूपी एच डेवली बीटेक और mca courses के लिए साथ ही जही में पर भी आपको मिलेंगे आपको कैट देनी पड़ेगी एंट्रेंस मोड इनका ऑनलाइन होता है एंट्रेंस एक्जाम जो डेट होती है लपसम यूपी एस डेवली एपडिल उन्तिस को और कैट नवेंबर 26 को लपसम होती है काउंसलिंग ये स्टेट के तुरू कराते हैं ऑनलाइन और आफलाइन जैसा कि मैंने कहा के 10 प्लस टू आपके होने चाहिए PCM से अगर बाइलोजी है तो वह फिप्टी 55 परसें आपके होने चाहिए लपसम मार्क्स और SCST हैं तो 40 या 45 परसें आपके होने चाहिए जैय मेन, UPSW3 आप ले सकते हैं Capital Science में Mechanical में Electronics में स्टीवल में Electric and Electronics Engineering में किसी भी फिल्ड में आप ले सकते हैं B.Tech में वहीं बात करें, कोई सेपरेट कोटा नहीं है आधर स्टेट के बच्चों के लिए, लेटरल एंट्री सेकंड यर में भी यहां होती है, और जेए मीन्स के मार्क्स पे भी जा सकते हैं, और यूपी एच डवली कौंसलिंग के थुरू भी जा सकते हैं, अगर आपको में लेना ह चाहिए है, आप गार इस कंपेर्ट तो अधर स्टेट के, एप्लिकेशन प्रोसेस में कौन-कौन सी डोकोमेंट चाहिए है, तो खते, स्टीफिकेट अाभू ले अब लेटरो आपक लिए, प्री टेवेशर्टार शार्ट के लिए अफ कोडमेंट के लिए खनाव चाहिए, इंपेरिट के लिए तीन गर्ल्स आप यूपी के लिए 20 परसेंट का सीट रिजर्वेशन है लबसम इनका जो इंपोर्टेंट डेट्स है बीटेक और एमसी एडमीशन के लिए तो 29 मार्स से शुरू होती है 6 जून तक और एमबीए का इडमीशन के लिए 21 जनुवेडी से लबसम 8 फैब तक शुरू होती है प्लेस्मेंट की माने तो पॉसिबिल्टी बहुत कम रहती है यहां पर बच्चों का कहाना आएए एवरेज है प्लेस्मेंट कभी इंटरंसिप होती है कभी इंटरंसिप नहीं होती है बहुत तीन से चार औरनाइशन भीजटेश स्काइलाइए और मस्टी एइट टू टेंस्टेंस टेकें फ्रम बीटेक तो टैन पंसट पॉसिबिल्टी है बच्चों का कहना है यह लेकिन साथी इनका कहना है कि 80 से 90 परसेंट को यहां पर प्लेस्ट मिल जाती है कौन-कौन से रिक्र स्कॉमल्स स्कोलर्षिप की बात करें तो कॉलीज के पास कोई भी स्कॉलर्षिप प्रोग्राम नहीं है अगर आपको छौर्षीप लेना है तो स्टेट से हैं उस स्टेट गवर्मेंट लॉन आप भर सकते हैं डोक्टर ऐस at चौहान इनका डिरेक्टर है रोहित कुमार, ज सब्सक्राइब तो यह थी स्काइलेंट इंजिनियरिंग टेक्नोलोजी की रिव्यूज बेटर नॉयटा में है एसी टी अप्रूब्ड है दोजार एक में बनी थी एक ट्यू लखनों से एफिलेटेड है एसीटी अप्रूब्ड है प्राइवेट कॉलेज है यह तो अगर आप आप किसी गलत जगह नहीं जाना चाहिए तो आज के लिए इतना ही तो कॉलेज रिव्यूज के एपिसोड में इतना ही हमें उमीद है आपको एपिसोड पसंद आई होगी अगर वीडियो को लाइक शेर नहीं किया तो लाइक शेर कर देना चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूना दन्यवाद